नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा वत्सल। खबरें इंडिया में आपका स्वागत है। बिहार में बुधवार यानी 29 सितंबर को दूसरे चरण का पंचायत चुनाव संपन्न हुआ। वहीं पश्चिमी चंपारण जिले के लोहेरिया पंचायत में वोटरों को एकतरफा मतदान कराने का आरोपी इंदिरा आवास सहायक अमित कुमार को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया है। आपको बता दें कि लोहेरिया पंचायत के राजकीय बुनियादी विद्यालय में मुखिया प्रत्याशी और स्थानीय लोगों ने मतदान कराने में प्रिसाइडिंग ऑफिसर पर भी धांधली के आरोप लगाए हैं। आक्रोशित लोगों ने जमकर हंगामा भी किया है। मुखिया प्रत्याशी अजय कुमार ने क्या आरोप लगाया, आइए सुनते हैं।
जब पब्लिक अंदर अपने मतदाता अधिकार का उपयोग कर रही थी, उस समय ये अपने आप को अधिकारी बताते हुए दूसरे किस हर मतदाता को मिसगाइड कर रहे हैं और उनको बोल रहे हैं आप यहाँ ये डालिए, जबकि वो चुनाव चिन्ह कोई अगर अगर कोई मेरा मतदाता है जिसको ये नहीं पता है कौन सा चुनाव चिन्ह, वो उसको गुमराह करके वो कह रहा है कि मोती के माला पे डालना है तो उसको नीचे गिरवा रहे हैं और वो कह रहे हैं और हमेशा वो हमेशा वो उसी कक्षा उसी कमरे में उपस्थित रह रहे हैं, उससे बाहर ही नहीं निकल रहे हैं।
जिस पर जिला प्रशासन द्वारा कहा गया कि प्रिसीडिंग ऑफिसर अपना पेपर वर्क कर रहे थे।
सर मेरा एक सवाल है कि आप बताइए कोई भी ऑफिसर को वोटिंग रूम में जाने का अलाउ है?
ये कह रहे हैं कि ये लोग को डायरेक्शन दे रहे हैं पुलिस,
किसी को अलाउ नहीं है, किसी को अलाउ नहीं है।
तो या अंदर हैं तो सर एक
वो लोग बोल रहे हैं।
बात कर रहे हैं ना उससे, उसी उसी की ना बात कर की जा रही है, उससे बात कर रहे हैं।
एक मिनट।
देखिए अब सामने बोल रहा है।
वोटिंग कंपार्टमेंट में कोई नहीं जाएगा, केवल मतदाता जाएगा।
जी वही मैं बात कर रहा हूँ सर ये अंदर थे तो इन,
तो अंदर थे तो गलत थे, वही उसको देखते हैं।
तो सर इनके ऊपर कोई कार्रवाई होगी?
नहीं, देखने से पहले जांच तो करने दीजिए ना क्या मामला है। अंदर थे, अगर कोई एविडेंस मिलता है तो होगी कार्रवाई।
वहीं दूसरी तरफ अधिकारियों की मिली भगत से इंदिरा आवास सहायक अमित कुमार वोटरों से एकतरफा वोट देने का दबाव बना रहा था, जिसके बाद खबरें इंडिया और साथी चैनल ने फौरन डीएम से संपर्क किया, जिसके बाद डीएम के निर्देश पर एएसडीएम अनिल कुमार ने आरोपी अमित कुमार को गिरफ्तार किया। हालांकि इस पर पुलिस बयान देने से बचती रही। बता दें कि इस घटना के बाद इलाके में भगदड़ मच गई। इसी बीच वोट देने आई एक महिला बेहोश हो गई, जिसके बाद उसे नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया। ऐसी ही अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों से रूबरू कराते रहेंगे आपको। देखते रहिए खबरें इंडिया। और अगर आपको हमारी खबर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको मिले आपसे जुड़ी सारी खबरें सबसे तेज।